29 मार्च 1839 की यह बात है। किलों के बीचों बीच स्थित शीश महल में 10 साल के महाराजा दिलीप सिंह को लाया गया। उस बालक के पिता महाराजा रंजीत सिंह एक दशक पहले ही गुजर चुके थे। उनकी मां रानी जिंदन कौर को कुछ समय पहले जबरदस्ती शहर के बाहर एक दूसरे महल में भेज दिया गया था। दिलीप सिंह के चारों ओर लाल कोट और हैट पहने अंग्रेजों ने घेरा बनाया हुआ था। थोड़ी देर के बाद सार्वजनिक समारोह में उन्होंने अपने दरबार के बचे खुचे सरदारों के सामने कुछ दस्तावेज पर दस्तखत किए, जिसका अंग्रेज सरकार बरसों से इंतजार कर रही थी। कुछ ही मिनटों में लाहौर किले पर जो सिख खालसा का झंडा लहरा रहा था, उसे नीचे उतारा गया और उसकी जगह ईस्ट इंडिया कंपनी की धारियों वाले झंडे ने ले ली। उसके साथ ही सिख साम्राज्य पर न सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रभुत्व हो गया, बल्कि दुनिया का सबसे मशहूर हीरा kohinoor भी उनके कब्जे में आ गया। kohinoor के बारे में कहा जाता है कि इसे संभवतः तुर्कों ने किसी दक्षिण भारतीय मंदिर में एक मूर्ति की आंख से निकाला था। Kohinoor the story of world's most infamous diamond पुस्तक के लेखक विलियम डेलरिम्पल कहते हैं, kohinoor का पहला आधिकारिक जिक्र 1750 में फारसी इतिहासकार मोहम्मद मारवी के नादिर शाह के भारत वर्णन में मिलता है। मारवी लिखते हैं कि उन्होंने अपनी आंखों से kohinoor को देखा था। वो उस समय तख्ते ताउस के ऊपरी हिस्से में जड़ा हुआ था, जिसे नादिर शाह दिल्ली से लूटकर ईरान ले गया था। नादिर शाह ने करनाल के आसपास अपने 1.5 लाख सैनिकों की बदौलत मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीले की 10 लाख लोगों की सेना को हराया था। दिल्ली पहुंचने पर नादिर शाह ने ऐसा कत्लेआम कराया कि जिसका उदाहरण इतिहास में बहुत ही कम मिलता है। नादिर शाह के 40,000 सैनिक दिल्ली में घुसे तो अनाज के दाम मानो आसमान पर चले गए। जब नादिर शाह के सैनिकों ने मोलभाव करना चाहा तो उनमें और दुकानदारों में झड़प हो गई और लोगों ने सैनिकों पर हमला करना शुरू कर दिया। दोपहर तक 900 फारसी सैनिक मारे जा चुके थे। तब नादिर शाह ने दिल्ली की आबादी के कत्लेआम का आदेश दिया था। कत्लेआम सुबह 9 बजे शुरू हुआ। सबसे ज्यादा लोग लाल किला, जामा मस्जिद, दरीबा और चांदनी चौक के आसपास मारे गए थे। कुल मिलाकर 30,000 लोगों का कत्ल हुआ। मोहम्मद शाह के सेनापति निजामुल मुल्क बिना पगड़ी के नादिर शाह के सामने गए। उनके दोनों हाथ पीछे की तरफ उनकी पगड़ी से बंधे हुए थे। उन्होंने उनके सामने घुटनों के बल बैठकर कहा कि दिल्ली के लोगों से बदला लेने के बजाय वो उनसे बदला ले। तब नादिर शाह ने इस शर्त पर कत्लेआम रुकवाया कि वो उनसे दिल्ली छोड़ने से पहले 100 करोड़ रुपए देंगे। अगले कुछ दिनों तक निजामुल मुल्क ने अपनी ही राजधानी को लूट कर वो धन चुकाया। या फिर संक्षेप में कहें तो एक क्षण में 348 सालों से मुगलों की जमा की हुई दौलत का मालिक कोई दूसरा हो गया। नादिर शाह ने जब kohinoor को पहली बार देखा तो देखता ही रह गया और उसी ने इसका नाम kohinoor यानी रोशनी का पहाड़ रखा था।
नादिर शाह के पास भी kohinoor बहुत दिनों तक नहीं रह पाया। उसकी हत्या के बाद ये हीरा उसके अफगान अंगरक्षक अहमद शाह अब्दाली के पास आ गया और फिर कई हाथों से होते हुए 1813 में महाराजा रंजीत सिंह के पास पहुंचा। महाराजा रंजीत सिंह kohinoor को दिवाली, दशहरे और बड़े त्योहारों के मौकों पर अपनी बाह में बांध कर निकलते थे। जब भी कोई ब्रिटिश अफसर उनके दरबार में आता तो उसको ये हीरा खास तौर से दिखाया जाता था। 1839 में रंजीत सिंह की मृत्यु हो गई। कड़े सत्ता संघर्ष के बाद 1843 में 5 वर्षीय दिलीप सिंह को पंजाब का राजा बनाया गया। लेकिन दूसरे एंग्लो सिख युद्ध में अंग्रेजों की जीत के बाद उनके साम्राज्य और kohinoor पर अंग्रेजों का कब्जा हो गया। दिलीप सिंह को उनकी मां से अलग कर अंग्रेज दंपत्ति के साथ रहने के लिए फतेहगढ़ भेज दिया गया था। लॉर्ड डलहौजी खुद kohinoor लेने लाहौर आए थे। वहां के तोशे खाने से हीरे को निकलवाकर डलहौजी के हाथों में रखा गया था। उस समय उसका वजन 190.3 कैरेट था। लॉर्ड डलहौजी ने kohinoor को पानी के जहाज मेडिया से महारानी विक्टोरिया को भेजने का फैसला किया। उस जहाज को रास्ते में कई परेशानियों का सामना भी करना पड़ा। जब kohinoor को जहाज पर चढ़ाया गया तो जहाज के चालकों को इसकी भनक भी नहीं दी गई थी कि वो अपने साथ क्या ले जा रहे हैं। मेडिया नाम के इस जहाज के इंग्लैंड रवाना होने के 1-2 हफ्ते तक तो कोई समस्या नहीं आई, लेकिन फिर कुछ लोग बीमार हो गए और जहाज पर हैजा फैल गया। जहाज के कप्तान ने अपने चालकों को यह भरोसा दिया कि चिंता की कोई बात नहीं है, हम मॉरिशस आने वाले हैं, मॉरिशस में हमें दवाई और खाना मिल जाएगा। लेकिन जब जहाज मॉरिशस पहुंचने वाला था तो लोगों तक जहाज पर बीमार लोगों के बारे में खबर पहुंच गई और उन्होंने धमकी दी कि अगर जहाज उनके तट के पास भी पहुंचा तो उसे तोपों से उड़ा दिया जाएगा। किसी तरह चालक दल इस मुश्किल से निकलते निकलते इंग्लैंड तक पहुंचे। रास्ते में उन्हें एक समुद्री तूफान से भी गुजरना पड़ा था, जिस तूफान ने करीब करीब जहाज को 2 हिस्सों में तोड़ दिया था। जब वो इंग्लैंड पहुंचे तब जाकर उन्हें पता चला कि वो अपने साथ kohinoor ला रहे थे और शायद इसी वजह से उनको इतनी मुसीबतों का सामना करना पड़ा था। लंदन में kohinoor का भव्य स्वागत हुआ। kohinoor को लंदन पहुंचने के बाद क्रिस्टल पैलेस में रखा गया। The times ने लिखा कि लंदन में इससे पहले लोगों का इतना बड़ा जमावड़ा कभी नहीं देखा गया था जितना बड़ा जमावड़ा kohinoor को देखने के लिए उमड़ा था। जब लोग प्रदर्शनी के द्वार पर पहुंचे तो अंदर घुसने के लिए घंटों उन्हें लाइन लगानी पड़ी थी। यह हीरा पूरब में ब्रिटिश शासन की ताकत का प्रतीक बन गया था और ब्रिटेन की फौजी ताकत के बढ़ते असर को भी दिखाता था। इस बीच फतेहगढ़ किले में रह रहे महाराजा दिलीप सिंह ने लंदन जाकर महारानी विक्टोरिया से मिलने की इच्छा प्रकट की। रानी इसके लिए तैयार भी हो गई।
वहीं पर दिलीप सिंह ने रानी विक्टोरिया के पास रखे kohinoor हीरे को उन्हें भेंट किया। रानी विक्टोरिया को हमेशा बुरा लगता था कि उनकी हुकूमत ने एक बच्चे के साथ क्या किया था। वो दिलीप सिंह को दिल से चाहती थी, इसलिए उनके साथ किए गए व्यवहार पर दुख था। हालांकि kohinoor उनके पास 2 साल पहले पहुंच चुका था, लेकिन उन्होंने इसे सार्वजनिक तौर पर अभी तक नहीं पहना था। उन्हें लगता था कि अगर दिलीप ने इसे देखा तो उनके बारे में क्या सोचेगा। रानी ने दिलीप सिंह का एक चित्र बनाने के लिए एक चित्रकार को बुलाया। उस जमाने में एक मशहूर चित्रकार हुआ करता था, फ्रॉज जेवर। रानी ने उनसे दिलीप सिंह का एक चित्र बनाने के लिए कहा जिसे वो अपने महल में लगाना चाहती थी। जब दिलीप सिंह बकिंघम पैलेस के व्हाइट ड्राइंग रूम में मंच पर खड़े हुए अपना चित्र बनवा रहे थे, तब रानी ने एक सैनिक को बुलाकर एक बक्सा लाने के लिए कहा जिसमें kohinoor रखा हुआ था। उन्होंने दिलीप सिंह से कहा कि मैं आपको एक चीज दिखाना चाहती हूँ। दिलीप सिंह ने kohinoor को देखते ही उसे अपने हाथों में उठा लिया। उसे उन्होंने खिड़की के पास ले जाकर धूप में देखा। तब तक उस kohinoor की शक्ल बदल चुकी थी और उसे काटा जा चुका था। अब वो kohinoor नहीं रह गया था जिसे दिलीप सिंह उस समय पहना करते थे जब वो पंजाब के महाराज हुआ करते थे। थोड़ी देर तक kohinoor को देखते रहने के बाद दिलीप सिंह ने महारानी से कहा कि your majesty, मेरे लिए ये बहुत सम्मान की बात है कि मैं ये हीरा आपको तोहफे में दूं। विक्टोरिया ने वो हीरा उनसे लिया और अपनी मृत्यु तक लगातार उसे पहना। दिलीप सिंह अपनी माँ से मिलना चाहते थे। उनकी माँ जिंदल कौर उस वक्त नेपाल में रहती थी। दिलीप वहां पहले से ही पहुंच चुके थे। रानी जिंदल कौर को उनके सामने लाया गया। जिंदल ने कहा कि वो अब कभी भी उनका साथ नहीं छोड़ेंगी और वो जहां भी जाएंगी उनके साथ ही रहेंगी। तब तक जिंदन अपनी आंखों की रोशनी खो चुकी थी। उन्होंने दिलीप सिंह के सिर पर हाथ फेरा तो उनको झटका लगा। उन्होंने अपने बाल कटवा दिए थे। दुख में उनकी चीख निकल गई। उसी समय कुछ सिख सैनिक ओपियम वॉर में भाग लेकर चीन से वापस आ रहे थे। जब उन्हें पता चला कि जिंदन कलकत्ता पहुंची हैं तो वो सस्पेंस होटल के बाहर पहुंच गए और जहां जिंदन अपने बेटे दिलीप से मिल रही थी। वहां पहुंचकर उन सैनिकों ने जोर जोर से नारे लगाना शुरू कर दिया, बोलो सो निहाल, सत श्री अकाल। जिसे घबराकर अंग्रेजों ने दोनों माँ बेटों को पानी के जहाज पर बिठाया और इंग्लैंड रवाना कर दिया। दिलीप सिंह धीरे धीरे रानी विक्टोरिया के खिलाफ होते चले गए। उन्हें लगने लगा कि उन्होंने उनके साथ बेइंसाफी की है। उनके मन में यह बात घर कर गई थी कि वो अपने पुराने साम्राज्य को दोबारा जीतेंगे। वो भारत के लिए रवाना भी हुए, लेकिन लंदन से आगे नहीं बढ़ पाए। 21 अप्रैल 1886 को उन्हें व उनके परिवार को पोर्ट सईद में गिरफ्तार कर लिया गया। बाद में उन्हें छोड़ा गया, लेकिन उनका सब कुछ छीन लिया गया। 21 अक्टूबर 1893 को पेरिस के एक बहुत मामूली होटल में उनकी लाश मिली। उस समय उनके साथ उनके परिवार का कोई शख्स मौजूद नहीं था। इसके साथ ही महाराजा रंजीत सिंह का वंश हमेशा के लिए खत्म हो गया था।
महारानी विक्टोरिया के बाद उनके बेटे महाराजा एडवर्ड सप्तम ने kohinoor को अपने ताज में नहीं लगाया, लेकिन उनकी पत्नी महारानी अलेक्जेंड्रा के ताज में kohinoor को जगह मिली। kohinoor के साथ एक अंधविश्वास फैल गया कि जो कोई पुरुष उसे हाथ लगाएगा ये उसे बर्बाद कर देगा, लेकिन महिलाओं को इसे पहनने में कोई दिक्कत नहीं थी। बाद में भावी राजा जॉर्ज पंचम की पत्नी राजकुमारी मैरी ने भी उसे अपने ताज के बीच में पहना, लेकिन इसके बाद महारानी एलिजाबेथ द्वितीय ने kohinoor को अपने ताज में जगह नहीं दी। आजकल दुनिया का ये सबसे मशहूर हीरा टावर ऑफ लंदन के ज्वेल हाउस में रखा हुआ है।
दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही इस वीडियो को लाइक या शेयर करना ना भूलें। इस तरह की तमाम रोचक और अनसुनी कहानियों के लिए हमारे चैनल हिस्टोरिकल इंडियंस को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को टैग करें ताकि आप हर अपडेट पर बने रहें और आपको हर अपडेट मिलता रहे। घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए। नमस्कार।